हेलो दोस्तो मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है मैं आज आपको बताऊंगा कि लूप कार्ड को कैसे मेरा फायर पैनल होता है उससे कैसे हम इसको इंटिग्रेट करते हैं यानि उसको उसके साथ कैसे जोड़ते हैं यह इसको पैनल में सेटिंग करना पड़ता है इस लूप कार्ड का अगर हम पैनल से कॉन्फिग्रेशन नहीं करते हैं या फिर पैनल में इस्टोर नहीं करते हैं तो फिर हमारा यह जो डिटेक्टर जो होते हैं इसका प्रोडामिंग या आटा लर्ण नहीं हो पाएगा जिसके वज़े से यह करना बहुत जरूरी होता है सबसे पहले तो हम वारिन को देख लेंगे इसका इसका जो रिबبन केबल है इसको यहां से इसकोक्नेक्ट करेंगे और करते हुए यह रिबिन केबल इस मेरा लूप काड में इन कर देंगे बन जाएगा इस तरह से यह आप उसमें लूबिंग हो जाता है अब आपको बताऊंगा कि कैसे पैनल को इसमें पैनल को इंस्टोल किया जाता है सारे लूप कार्ट को यानि लूप कॉन्फिगरेशन कैसे किया जाता है यह मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले मेन मेनु में गए फिर प्रोड़ाम इलर्टर स्टेटस में गए फिर डिफॉल्ट पासवड आता है उसको डाल देंगे इसके बाद यहां प्रोड़ाम में यहां पे प्रेस कर दिएये फिर मुह में प्रेस करेंगे देखए लूप कॉन्फिगरेशन करने जा रहे हैं यानि हम यह में फॉनिख करने जा रहे है कैसे इस को आपस में install करना पड़ता है तो वो करने जा रहा है तो loop configuration कर देंगे अब देखिए यहाँ loop selection यानि जिसको हम install करेंगे उसको हम यहाँ डाल देंगे इस loop selection में तो हम मालो हम पहला करने जा रहा है तो loop configuration मैं loop selector दिये पहला अगर आगे करना है तो यह next कर देंगे, जिसका भी करना है, इसको कर देंगे, next करके, अभी हमको पहला करना है, तो पहला कर देंगे, फिर हम इसको accept कर देंगे, फिर यहाँ जो yes लिखा हुआ है न, यह no लिखा हुआ आता है, नो जैसे है यह क्या हम बिलता है इंस्टल्ड नो हम इसको यस करदेंगे ओन पिर एंधर को यहां फिर ओन हो गया यह मैंने इसका औन होा है एप्र बिलिंक करता आधर हम वठाएखन एकerap करते हैं हैं आप यूज में इस तरह रिए हमारे मुर्णा के फूल आप अब हमारा यह जो लूब कार्ड है। कया आप इसमें पैनल से ख़ुए स्पार लफ़र से श्लिए। इरेक्टर अब हम झाला इसम रीट्व कार्ड है हिंसी तरह से लूप कार्ड करिएेक है। लूप कॉन्फिग्रेशन किया जाता है, यह सिंगल सिंगल करना करना पढ़ेगा, तब जाकि यह कम्प्लीट हो जाएगा, जितने भी नंबर्स होते हैं, जितने नंबर्स का पैनल है, मानलों यह सिक्स लूप का पैनल है, तो हमको एक-एक करके सारे में अलग-अलग से करना पड़ता है configuration लूप configuration करना पड़ता है तब जाकर कि यह सारे पैनल सारे लूप cards आपस में पैनल से integrate यानी install होते हैं प्रोडामिंग का लिंक description में डला हुआ है